नमस्कार आपका स्वाकते राजमामा टीवी पे मैं पूईनम आपके साथ एक तास्त में पूजा बट को सभी कंटेस्टेंट को एक फिल्म में कास्ट काना था इसके लिए सभी कंटेस्टेंट को आडिशन देना था डिरेक्टर बनी पूजा बट ने हिरोईन के लिए जिया शंकर को चुना और विलेन के लिए एलविश यादव को पूजा बट ने पहले विलेन का रोल मनीशा रानी को दिया था उन्होंने मनिशा को विलेन बनने के लिए कहा था लेकिन जब नहीं मानी तो उन्होंने पासिंग रोल के लिए आडिशन देने के लिए कहा मनिशा रानी के साफ लबजों में कहा कि उन्हें रोइन बनना है लेकिन पुजा नहीं मानी दोनों के भी थोड़ी बहस भी हुई बाद में कास्टिंग पूरी होने के बाद जन्ता के द्वारा पूजा बट की कास्ट को नकार दिया गया जिसके बाद लोग काफी खुश हुए दिल्चस बात यह है कि पूजा जिसे विलेन और पासिंग करेक्टर बता रही थी उसे खुद आलिया भट ने हिरोईन कहा था रोकी और रानी के प्रेम कहानी के प्रमोशनल इवेंट में आलिया भट से पूछा गया था कि बिग बॉस ओडिडी टू में उन्हें कौनर को रानी लगती है इस पर आलिया ने एल्विश यादव को क्योंकि बहुत पूल है महीं उन्हें ने मनिशा रानी को हीरोईन में बता आलिया ने कहा था कि एक तो मनिशा के नाम में रानी है और दूसरा उनकी जोड़ी एल्विश के साथ काफी अच्छी लगती है पूजा बट और आलिया बट के इन स्टेट्मेंट पर सोचल मीडिया पर चचा का बाजार गरम है और लोग पूजा को बुरी तरह से ट्रोल कर रहे हैं साथ युणी कास्टिंग को अनफेर बता रहे हैं बता देगी पूजा और आलिया सोतेली बेहन है पूजा महेश की पहली पत्नी से बेटी है जबकि आलिया दुस्री पत्नी से इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद